हे गाइस, देखो वीडियो बनाने के बावजूद कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो छूट जाते हैं, तो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर ये स्टॉक के ऊपर भी बता दो, तो मैंने सोचा कोई बात नहीं, वीडियो का लास्ट में जो जो भी स्टॉक बचे रहेंगे उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। जैसे एंजल वन, एंजल वन के बारे में येस्टरडे भी मैंने आप लोगों को बताया कि भाई इसका क्वार्टर रिजल्ट पॉजिटिव ही आने वाला है और ये जो रिजल्ट है नॉर्मल भी आया तो अगला रिजल्ट भी बहुत अच्छा ही आएगा, क्योंकि इसके बारे में पूरा समझा रखा हूँ। आठ मिनट का वीडियो, केवल आठ मिनट का वीडियो बना के बता रखा हूँ और कुछ दिखाया भी नहीं है। तो अभी भी मैं आपको बोलूँगा, कल भी मैंने आपको बोला था मुझे कुछ नहीं पता, कंपनी अच्छी करके, और आज भी मैं आपको ये बोलूँगा अच्छी कंपनी हर प्राइस पे आप खरीद सकते हो। GMM Pfaudler ये गिर रहा है, लेकिन यहाँ पर आप बाय ऑन डीप कर सकते हैं, याद रखिएगा। GMM Pfaudler ये कंपनी के बारे में सबको पता है, N S C B S C में दोनों जगह रजिस्टर्ड है। हालांकि बी एस सी में पहले ये स्टॉक जो है रजिस्टर्ड हुआ था, उसके बाद एन एस सी में भी रजिस्टर्ड हो चुका है। तो लंबे समय में जो रिटर्न दिया है वो तो कंपनी है ही, लेकिन अब ये एक नए लेवल पे जाके खड़ा होने वाली है। तो ये कंपनी में भी आप बाय ऑन डीप कीजिएगा। अगर कहीं से कोई खबर आ जाती है कि बाजार में ये गिरावट होने वाली है या निफ्टी में दो तीन परसेंट का गिरावट हो गया, तो बस बाय ऑन डीप करना स्टार्ट कर दीजिएगा, ज़्यादा मत सोचिएगा। उसके बाद Brightcom Group लिमिटेड आज के रेट में बारह परसेंट स्टॉक भागा है। देखिए टीसीएस का रिजल्ट भी आया है, अच्छा रिजल्ट आया है, लेकिन बड़े स्टॉक ज़्यादा भाग नहीं सकते, इसीलिए मैं आपको छोटे स्टॉक्स बता रहा हूँ। हमें चाहिए क्या, हमें तो पैसे से मतलब है, चाहे बड़ी कंपनी निकाल के दे या छोटी कंपनी निकाल के दे, ठीक है। तो देखो अब स्टॉक मार्केट में अच्छे स्टॉक हैं, उन्हीं को खरीदोगे तो ही प्रॉफिट देखने को मिलेंगे। तो Brightcom Group मैं आपको इस वजह से बोल रहा हूँ क्योंकि पिछले छः महीने का हाल देख लीजिए, 58% गिरा हुआ है। पिछले एक साल का हाल देख लीजिए स्टॉक का, ऊपर से कितना ज़्यादा ये टूटा हुआ है, 63% तक ये स्टॉक टूटा हुआ है। अब यही वक्त है, यही वक्त है आपको अच्छा खासा प्रॉफिट करने का, बीसीजी बहुत अच्छा प्रॉफिट करने का। मतलब जब स्टॉक 60-70% गिरा हुआ है, जो लग जब लोग नहीं खरीदते हैं तब आप खरीदना स्टार्ट करो, क्योंकि याद रखिएगा सब लोग करोड़पति नहीं बन सकते, लेकिन कुछ लोग ज़रूर बन सकते हैं। और ये सारी चीज़ें बहुत कम लोगों को पता होता है, तो जितने लोग वीडियो देख पाएंगे वो फ़ायदा उठा लेंगे, और जितने लोग नहीं देख पाएंगे वो बाद में फिर हाई प्राइस पे ख़रीदने की कोशिश करेंगे। R V N L rail Vikas Nigam limited बहुत दिनों बाद आज के रेट में फिर जो है स्टॉक छः सात परसेंट भागा है और आज के रेट में 94% तक का रिटर्न निकाल के दिया है। ये कंपनी का आईपीओ भी आंखों के सामने आया था 2019 में, और आज देखिएगा तो 100% स्टॉक भागा। तो क्या करना चाहिए, मैं आपको बोलूँगा देखो ओके ओके वाला स्टॉक है, डिविडेंड अच्छा देता है, लेकिन डिविडेंड के लालच में ऐसा तो नहीं कि पूरा पैसा पूरा कैपिटल ख़राब कर दूँ। हाँ समझो, ज़्यादा डिविडेंड वही कंपनी देती है जिनके पास काम धंधा नहीं होता है, समझ रहे हो ना, आराम से पापा जी का बैठे पैसे पे बैठ के खाते हैं, वो ज़्यादातर कंपनी आपको डिविडेंड देती है। याद रखिएगा, जिनको आगे काम करना होता है, बिजनेस फैलाना होता है पूरे दुनिया के कोने कोने में ना, वो कंपनी उल्टा लोन लेके काम करती है। तो डिविडेंड वाले स्टॉक को ख़रीदना अच्छी बात है, लेकिन जो कंपनी ज़्यादा डिविडेंड देती है वो स्टॉक को ख़रीदना अच्छी बात नहीं है। इससे पता चलता है कि कंपनी के पास कोई अपॉर्चुनिटी है ही नहीं, इस वजह से सारा पैसा शेयर होल्डर्स में बांट दे रही है। फिर भी मैं आपको बोलूँगा ये ओके ओके वाला स्टॉक है, कोई बहुत बड़ी उम्मीद नहीं रख सकते हैं।
अब तो देखो सरकार भी समझदार हो चुकी है और पब्लिक अभी तक समझदार नहीं हुई है। मैं आपको कितने बार बोल रखा हूँ कि बैंकिंग सेक्टर से दूर रहो, बैंकिंग सेक्टर से दूर रहो। हमारे भारत देश में पचास बैंक हैं, चलते केवल पाँच हैं। देख रहे हो रेशियो कितना ख़राब है। अब लोग बोलेंगे सर ऐसा क्यों? आजकल के डेट में लोग ज़्यादा अपडेट हो चुके हैं, लोगों के पास ज़्यादा नॉलेज है, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है। आजकल के डेट में लोग स्टॉक मार्केट में, बॉन्ड्स में, डिबेंचर में, गवर्नमेंट सिक्योरिटी में, रियल स्टेट में या और कहाँ कहाँ इन्वेस्टमेंट करते हैं। कौन अपना पैसा बैंक में ले जाकर फालतू जमा करेगा, वो भी केवल पाँच परसेंट के एफडी के लिए, है कि नहीं है? और यहाँ पर और आज के रेट में ये जो स्टॉक में दस परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है और पिछले पाँच दिनों से ये जो स्टॉक भाग रहा है, ये यही है कि सरकार के पास इस कंपनी का सिक्सटी परसेंट हिस्सेदारी है। कितना? Sixty percent. सरकार सोच रही है कि क्या करूँ ऐसे फालतू बैंक का मैं ही रख के क्या करूँ, मैं बेच देता हूँ पब्लिक को, जिसको लेना होगा लेगा, नहीं लेना होगा तो फिर वैसे भी फालतू मेरे पास पड़ा ही हुआ है। तो सरकार इसमें से सिक्सटी परसेंट हिस्सेदारी बेचेगी, ठीक है। तो सरकार क्या कर रही है, बेच रही है, क्योंकि सरकार को पता है फ़ायदा देने वाला तो है नहीं और मेरे पास रहेगा तो कभी देगा भी नहीं है, इस वजह से ये लोग हटाने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी अगर आपको पसंद आया तो खरीदिए, नहीं तो मेरे हिसाब से तो मैं तो पूरे बैंकिंग सेक्टर को ही बोलता हूँ दूर रहो करके, तो मैं तो बोलूँगा दूर रहिए। हालांकि खबरों की वजह से, क्योंकि कोई प्राइवेट प्लेयर आएगा, खरीदेगा, चीज़ों को और इम्प्रूव करेगा और बेटर बनाएगा, इसके एसेट को और यूटिलाइज़ करेगा तो फ़ायदा होगा। लेकिन फिर भी हो सकता है आगे जाके देखो कंपनी को ख़रीदने से कोई फ़ायदा तो होने नहीं वाला, लेकिन हाँ इस कंपनी के लिए ज़रूर अच्छी खबर है। उसके साथ साथ जुबिलेंट इनग्रेविया, कल ही मैंने आपको बताया था, ये भी अच्छा स्टॉक है, यहाँ पर भी बाय ऑन डिप करना स्टार्ट कीजिए। राकेश झुनझुनवाला का भी फेवरेट स्टॉक है और भविष्य में ये कंपनी काफ़ी अच्छा भी काम करने वाली है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।